उद्दव ठाकरे के कुर्सी जाने के बाद अब M.V.A गटबंधन में उनका ओधा घटता जा रहा है बीते एक दो दिनों में कई संकेत ऐसे मिले हैं जिससे मालूम पड़ता है कि अब M.V.A में उद्दव ठाकरे से कही गुना ज्यादा उपर शरत पवार हो गए है महरास्ट में सियासी तकता पलक के बाद शरत पवार ही है जो विपक्ष की सबसे मजबूत सरकार बने है और इस मजबूत सरकार पर सोनिया गांधी ने अपना रुक साफ कर दिया है आप सब जानते हैं विधान सभा में विपक्ष के नेता NCP की तरफ से अजीद पवार को बनाया गया है उद्दव ठाकरे फिलहाल खामोश है शरतपवार ने बीते दिनों 5-6 महिने में शिंदे सरकार के गिरने का दावा किया और शरतपवार की ही आरोपो को मजबूत करती हुई कॉंग्रेस नजरा रही है उद्दव ठाकरे का कोई रुख नहीं है लेकिन शरतपवार की आवास को कॉंग्रेस मजबूती से उठा रही है शरतपवार के बाद अब कॉंग्रेस ने भी बड़ा दावा किया है और कह दिया है कि ये जो सरकार शिंदे के चल रही है ये 5-6 महिने में गिर जाएगी कॉंग्रेस के मीडिया इवं प्रचार प्रमोग पवन खेडा ने कहा महरास्ट में एक नाच्छिंदे और देविंदर फणवीज की सरकार यानि एडी की सरकार बनी है एजेंसियों का दुरुप्योग करके पैसों का दुरुप्योग करके विखायों को दराया धमकाया जा रहा है सरकार बनाने की ऐसी छटपटाहट थी कि सुभ़ चार बजे शपत के लिए पहुँच गए वही साहब अब बीये पास करके फिर से बारवी में पहुँच गए है पवन खेडा ने कहा शरत पवार जी ने ठीक कहा है इस तरह की बुनियाद पर बनी सरकार ज्यादा समय तक नहीं टिकती ये सरकार पांच-शे महिने में गिर जाएगी आपको बता दें, MPA गट बंधन में अब कॉंग्रेस की सहमती से सबसे बड़े नेता बन चुके हैं शरत पवार MPA गट बंधन में अब उद्दव ठाकरे नमबर 3 पर आ गए हैं और कॉंग्रेस के समर्थन से शरत पवार का प्रमोशन हो चुका है शरत पवार एक बार फिर से किंग मेकर की भूमिका में आ चुके हैं अब इस बार किसे किंग मेकर बनाते हैं या कि आने वाले वक्त में पता चलेगा नेक्स्ट नाइन निउस्रूम की रिपोर्ट